सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छह की भूगोल की पाठ्यपुस्तक Prithvi hamara awas. प्रस्तुत है इस पुस्तक का पाठ पांच, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, पृष्ठ 31 से पृष्ठ 40 तक। तो आइए अब सुनते हैं पाठ पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, पृष्ठ संख्या 31। जैसा कि आप पहले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहां जीवन है। मानव यहां जीवित रह सकता है क्योंकि जीवन के लिए आवश्यक तत्व भूमि, जल तथा हवा पृथ्वी पर मौजूद हैं। पृथ्वी की सतह ऐसी है जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं तथा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे bhumandal कहा जाता है। गैस की परतें जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरती हैं उसे vayumandal कहा जाता है, जहां ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा दूसरी गैसें पाई जाती हैं। पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे jalmandal कहा जाता है। jalmandal में जल की सभी अवस्थाएं जैसे बर्फ, जल एवं जलवाष्प सम्मिलित हैं। जीवमंडल एक सीमित क्षेत्र है जहां स्थल, जल एवं हवा एक साथ मिलते हैं, जहां सभी प्रकार के जीवन पाए जाते हैं। bhumandal. पृथ्वी के ठोस भाग को bhumandal कहा जाता है। यह भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों का बना होता है, जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। पृथ्वी की सतह को दो मुख्य भागों में बांटा जा सकता है। बड़े स्थलीय भूभागों को महाद्वीपों के नाम से जाना जाता है तथा बड़े जलाशयों को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। विश्व के सभी mahasagar आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। चित्र पांच दशमलव एक में विश्व के मानचित्र को देखिए। क्या सभी स्थलीय भूभाग एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं? समुद्री जल का तल सभी जगह समान होता है। स्थल की ऊंचाई को समुद्र तल से मापा जाता है, जिसे शून्य माना जाता है। शब्दों की उत्पत्ति। ग्रीक भाषा में लिथास का अर्थ है पत्थर।
एटमास का अर्थ है वाष्प। ह्यूडर का अर्थ है जल। बायोस का अर्थ है जीवन। क्या आप इनसे और अधिक शब्द बना सकते हैं? पृष्ठ 32 इस पूरे पृष्ठ पर चित्र पांच दशमलव एक दिया हुआ है, जिसमें पूरे विश्व के मानचित्र को दर्शाया गया है। इसमें mahadweep जैसे कि Asia, यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका, उत्तर अमेरिका और अंटार्कटिका को दिखाया गया है। इसी प्रकार महासागरों को भी दर्शाया गया है, जैसे हिंद mahasagar, प्रशांत mahasagar, अटलांटिक mahasagar, दक्षिणी mahasagar, आर्कटिक mahasagar. पृष्ठ संख्या 33। विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट समुद्र तल से 8848 मीटर ऊंचा है। विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत mahasagar का मैरियाना गर्त है, जिसकी गहराई 11022 मीटर है। क्या आपने कभी कल्पना की है कि समुद्र की गहराई पृथ्वी के सबसे ऊंचे भाग से इतनी अधिक भी हो सकती है? mahadweep. पृथ्वी पर सात प्रमुख mahadweep हैं। ये विस्तृत जल राशि के द्वारा एक दूसरे से अलग हैं। ये mahadweep हैं Asia, यूरोप, अफ्रीका, उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया तथा अंटार्कटिका। चित्र पांच दशमलव एक में विश्व के मानचित्र को देखिए तथा ध्यान दीजिए कि स्थल का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में पाया जाता है। Asia विश्व का सबसे बड़ा mahadweep है। यह पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला है। यह mahadweep पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कर्क रेखा इस mahadweep से होकर गुजरती है। Asia के पश्चिम में यूराल पर्वत है, जो इसे यूरोप से अलग करता है। चित्र पांच दशमलव एक में इसे भी दर्शाया गया है। यूरोप एवं Asia के संयुक्त भूभाग को यूरेशिया, जो यूरोप धन Asia से मिलकर बना है, कहा जाता है। यूरोप Asia से बहुत छोटा है। यह mahadweep Asia के पश्चिम में स्थित है। आर्कटिक वृत्त इससे होकर गुजरता है। यह तीन तरफ से जल से घिरा है। विश्व के मानचित्र को देखिए एवं इसकी स्थिति का पता लगाइए। अफ्रीका Asia के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा mahadweep है।
विषुवत वृत्त या शून्य डिग्री अक्षांश इस mahadweep के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। चित्र पांच दशमलव एक को देखिए। आप पाएँगे कि यही एक ऐसा mahadweep है जिससे होकर कर्क, विषुवत तथा मकर तीनों रेखाएँ गुजरती हैं। सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है, जो कि अफ्रीका में स्थित है। यह mahadweep चारों तरफ से समुद्रों एवं महासागरों से घिरा है। चित्र पांच दशमलव एक में विश्व के मानचित्र को देखिए। आप देखेंगे कि विश्व की सबसे लंबी नदी नील अफ्रीका से होकर गुजरती है। अफ्रीका का मानचित्र देखिए तथा बताइए कि कर्क रेखा, मकर रेखा तथा विषुवत वृत्त इसके किन-किन भागों से होकर गुजरती हैं। क्या आप जानते हैं न्यूजीलैंड के एडमंड हिलरी तथा भारत के तेनजिंग नोर्गे शेरपा 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊँचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। जापान की जुंको ताबेई विश्व की पहली महिला थी जिसने 16 मई 1975 को एवरेस्ट पर कदम रखा। बछेंद्री पाल भारत की पहली महिला जिसने 23 मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट पर अपना कदम रखा। उत्तर अमेरिका विश्व का तीसरा सबसे बड़ा mahadweep है। यह दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल से जुड़ा है, जिसे पनामा स्थल संधि कहा जाता है। पृष्ठ संख्या चौंतीस। यह mahadweep पूरी तरह से उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। यह mahadweep तीन महासागरों से घिरा है। क्या आप इन महासागरों के नाम बता सकते हैं? इस पृष्ठ पर चित्र पांच दशमलव दो दिया गया है, जिसमें स्थल संधि और जल संधि के विषय में बताया गया है। चित्र में एक तरफ भारत का चित्र दर्शाया गया है, जिसमें जल संधि के विषय में लिखा गया है। जल संधि पानी का सकरा भाग होता है, जो दो बड़ी जलराशि जैसे समुद्रों तथा महासागरों को एक दूसरे से जोड़ता है। फिर इसी चित्र में प्रश्न पूछा गया है, भारत एवं श्रीलंका के बीच स्थित जल संधि का नाम बताओ। इसी प्रकार चित्र में स्थल संधि को समझाते हुए उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका के चित्र दर्शाए गए हैं एवं स्थल संधि के विषय में लिखा है कि स्थल संधि स्थल का एक सकरा भाग होता है जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है।
दक्षिण अमेरिका का अधिकांश भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। इसके पूर्व एवं पश्चिम में कौन से दो mahasagar स्थित हैं? विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण की ओर फैली है। ये श्रृंखला चित्र पांच दशमलव एक में दर्शाई गई है। दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन बहती है। ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा mahadweep है, जो कि पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यह चारों तरफ से महासागरों तथा समुद्रों से घिरा है। इसे द्वीपीय mahadweep कहा जाता है। अंटार्कटिका एक बहुत बड़ा mahadweep है, जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिण ध्रुव इस mahadweep के मध्य में स्थित है। चूंकि यह दक्षिण ध्रुव क्षेत्र में स्थित है, इसलिए यह हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका रहता है। यहां किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है। बहुत से देशों के शोध केंद्र यहां स्थित हैं। भारत के भी शोध संस्थान यहां हैं। इनके नाम हैं मैत्री तथा दक्षिण गंगोत्री। jalmandal. पृथ्वी को neela greh कहा जाता है। पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग जल तथा उनतीस प्रतिशत भाग स्थल है। jalmandal में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। इसमें mahasagar एवं नदियां, झीलें, हिम नदियां, भूमिगत जल तथा vayumandal की जलवाष्प सभी सम्मिलित हैं। इस पृष्ठ पर एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें तुलनात्मक रूप से महासागरीय जल का प्रतिशत दर्शाया गया है, जो कि सत्तानवे दशमलव पांच प्रतिशत है। वहीं अलवण जल या मीठे जल का प्रतिशत दर्शाया गया है, जो कि कुल जल का मात्र दो दशमलव पांच प्रतिशत है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सत्तानवे प्रतिशत से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है एवं वह इतना अधिक खारा होता है कि मानव के उपयोग में नहीं आ सकता है। पृष्ठ संख्या 35। शेष जल का बहुत बड़ा भाग बर्फ की परतों एवं हिम नदियों तथा भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। जल का बहुत कम भाग अलवण जल के रूप में पाया जाता है, जो मनुष्य के इस्तेमाल में आता है। यही कारण है कि नीले ग्रह में रहने के बावजूद हम पानी की कमी महसूस करते हैं। इस पृष्ठ पर चित्र पांच दशमलव तीन दर्शाया गया है। यहां पर महाद्वीपों के तुलनात्मक आकार को वर्गों के माध्यम से दर्शाया गया है। चित्र पांच दशमलव तीन में दिए गए वर्गों को गिनिए एवं निम्नलिखित के उत्तर दीजिए।
क, सबसे बड़े mahadweep का नाम लिखिए। ख, कौन बड़ा है, यूरोप या ऑस्ट्रेलिया? mahasagar. mahasagar jalmandal के मुख्य भाग हैं। ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है। तरंगें, ज्वार भाटा तथा महासागरीय धाराएँ महासागरीय जल की तीन मुख्य गतियाँ हैं। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पाँच mahasagar प्रमुख हैं। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर तथा आर्कटिक महासागर। इनको भी चित्र पांच दशमलव एक में दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या 36। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त प्रशांत महासागर में ही स्थित है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। Asia, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका इसके चारों ओर स्थित हैं। चित्र पांच दशमलव एक को देखिए तथा प्रशांत महासागर के चारों ओर इन महाद्वीपों की स्थिति का पता लगाइए। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। यह अंग्रेजी भाषा के एस अक्षर के आकार का है। इसके पश्चिमी किनारे पर उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका है तथा पूर्वी किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत अधिक दंतुरित है। यह अनियमित एवं दंतुरित तटरेखा प्राकृतिक पोताश्रयों एवं पत्तनों के लिए आदर्श स्थिति है। व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर यानी भारत के नाम पर रखा गया है। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। इसके उत्तर में Asia, पश्चिम में अफ्रीका तथा पूर्व में ऑस्ट्रेलिया स्थित हैं। दक्षिणी महासागर अंटार्कटिका mahadweep को चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका mahadweep से उत्तर की ओर 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक फैला हुआ है। आर्कटिक महासागर उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है तथा यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला है।
यह प्रशांत mahasagar से छिछले जल वाले एक सक्रिय भाग से जुड़ा है, जिसे बेरिंग जलसंधि के नाम से जाना जाता है। यह उत्तर अमेरिका के उत्तरी तटों तथा यूरेशिया से घिरा है। इस पृष्ठ पर एक चित्र में डबलिन तथा बेलफास्ट के आसपास दंतुरित तटरेखा को दर्शाया गया है। वायुमंडल। हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैस की एक परत से घिरी हुई है, जिसे वायुमंडल कहा जाता है। वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण एवं अटूट भाग है। यह हमें ऐसी वायु प्रदान करती है जिससे हम लोग सांस लेते हैं। यह वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक किरणों से बचाता है। वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान तथा अन्य के आधार पर पाँच परतों में बांटा जाता है। इन परतों को पृथ्वी की सतह से शुरू करते हुए क्षोभमंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, आयन मंडल तथा बहिर्मंडल कहा जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र पाँच दशमलव चार में वायुमंडल की विभिन्न परतों को दर्शाया गया है। साथ ही यह भी दर्शाया गया है कि किस प्रकार क्षोभ मंडल में वायुयान और हवा के गुब्बारे उड़ते हैं। समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच में हमें उल्कापिंड जलते हुए नजर आ सकते हैं। इसी प्रकार आयन मंडल या मध्य मंडल के बीच में रॉकेट, मिसाइल इत्यादि उड़ते हैं तथा सबसे बाहर बहिर्मंडल और आयन मंडल के बीच में उपग्रह भ्रमण करते हैं। पृष्ठ संख्या सैंतीस। वायुमंडल मुख्यतः ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का बना है, जो कि साफ तथा शुष्क हवा का निन्यानवे प्रतिशत भाग है। आयतन के अनुसार नाइट्रोजन 78 प्रतिशत, ऑक्सीजन 21 प्रतिशत तथा दूसरी गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन इत्यादि की मात्रा एक प्रतिशत है। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। कार्बन डाइऑक्साइड यद्यपि बहुत कम मात्रा में है, लेकिन यह पृथ्वी के द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित करती है, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है। ऊंचाई के साथ वायुमंडल के घनत्व में भिन्नता आती है। यह घनत्व समुद्री तल पर सबसे अधिक होता है तथा जैसे-जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं, यह तेजी के साथ घटता जाता है। आप जानते हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोहियों को हवा के घनत्व में कमी होने के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है। ऊंचाई पर सांस लेने के लिए उन्हें अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाना पड़ता है।
जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं, तापमान भी घटता जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र पांच दशमलव छह दिया गया है, जिसमें jaiwmandal दिखाया गया है। चित्र में दिखाया गया है कि किस प्रकार सभी जीव जंतु एक दूसरे पर आश्रित हैं। पहाड़ों पर गिरी हुई बर्फ पिघलकर पानी बनती है और वो नदी का रूप लेकर फिर बाद में समुद्र से जा मिलती है। इस नदी में कई जलीय जीव रहते हैं। उसके पश्चात सूर्य की गर्मी से समुद्र में पानी भाप बनकर उड़ता है तथा बादलों का रूप ले लेता है। ये बादल हवा द्वारा फिर ठंडे स्थान की ओर चल पड़ते हैं तथा रास्ते में ये संघनित होकर के वर्षा का रूप लेकर धरती पर बरस जाते हैं। पृष्ठ अड़तीस। vayumandal पृथ्वी पर दबाव डालता है। यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होता है। कुछ क्षेत्रों में हमें अधिक दाब महसूस होता है, जबकि कुछ क्षेत्रों में कम। वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। गतिशील वायु को पवन कहा जाता है। जीवमंडल। जीवमंडल स्थल, जल तथा हवा के बीच का एक सीमित भाग है। यह वह भाग है जहाँ जीवन मौजूद है। यहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियाँ हैं, जो कि सूक्ष्म जीवों तथा बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारियों के आकार में पाई जाती हैं। मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से तथा जीवमंडल से जुड़े हुए हैं। जीवमंडल के प्राणियों को मुख्यतः दो भागों, जंतु जगत एवं पादप जगत में विभक्त किया जा सकता है। पृथ्वी के ये तीनों परिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया करते हैं तथा एक दूसरे को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए, लकड़ी तथा खेती के लिए वनों को काटा जाए तो इससे ढलुआ भाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से होने लगता है। इसी प्रकार प्राकृतिक आपदाएँ जैसे भूकंप से पृथ्वी की सतह में परिवर्तन हो जाता है। हाल ही में सुनामी के कारण अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूहों का कुछ भाग पानी में डूब गया। झीलों तथा नदियों में दूषित पदार्थों के प्रवाहित होने से उनका जल मानव के इस्तेमाल के लायक नहीं रह जाता है। यह जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचाता है। उद्योगों, तापीय विद्युत संयंत्रों तथा गाड़ियों का उत्सर्जी पदार्थ वायु को प्रदूषित करता है। कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक महत्वपूर्ण घटक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि के कारण पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो रही है।
इसे भूमंडलीय तापन कहा जाता है। इसलिए bhumandal, vayumandal तथा jalmandal के बीच के प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने के लिए पृथ्वी के संसाधनों के सीमित उपयोग की आवश्यकता है। पृष्ठ उनतालीस। अभ्यास। प्रश्न एक। आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला, पृथ्वी के चार प्रमुख परिमंडल कौन-कौन से हैं? दूसरा, पृथ्वी के प्रमुख महाद्वीपों के नाम लिखिए। तीसरा, दो महाद्वीपों के नाम लिखिए जो पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित हों। चौथा, vayumandal की विभिन्न परतों के नाम लिखिए। पांचवा, पृथ्वी को neela greh क्यों कहा जाता है? छठा, उत्तरी गोलार्ध को स्थलीय गोलार्ध क्यों कहा जाता है? सातवां, जीवित प्राणियों के लिए जीवमंडल क्यों महत्वपूर्ण है? प्रश्न दो, सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला, कौन सी पर्वत श्रृंखला Asia एवं यूरोप को अलग करती है? क, एंडीज, ख, हिमालय, ग, यूराल। दूसरा, उत्तर अमेरिका दक्षिण अमेरिका से कैसे जुड़ा है? क, स्थल संधि, ख, जल संधि, ग, नहर। तीसरा, vayumandal में किस गैस का प्रतिशत सर्वाधिक है? क, नाइट्रोजन, ख, ऑक्सीजन, ग, कार्बन डाइऑक्साइड। चौथा, पृथ्वी का कौन सा भाग ठोस चट्टानों का बना है? क, vayumandal, ख, jalmandal, ग, थलमंडल। पांचवा, सबसे बड़ा mahadweep कौन सा है? क, अफ्रीका, ख, Asia, ग, ऑस्ट्रेलिया। प्रश्न तीन, खाली स्थान भरें। पहला, पृथ्वी का सबसे गहरा भाग रिक्त स्थान प्रशांत mahasagar में स्थित है। दूसरा, रिक्त स्थान mahasagar का नाम एक देश के नाम पर रखा गया है। तीसरा, रिक्त स्थान स्थल, जल एवं हवा का एक सीमित भाग है जो जीवन के लिए सहायक है। चौथा, यूरोप एवं Asia mahadweep को एक साथ रिक्त स्थान कहा जाता है। पांचवा, पृथ्वी पर सबसे ऊंचा पर्वत शिखर रिक्त स्थान है। पृष्ठ चालीस। आओ कुछ करें। पहला, विश्व के रेखाचित्र से महाद्वीपों को अलग-अलग काटें तथा उन्हें बड़े से छोटे आकार के क्रम में सजाएँ। दूसरा, विश्व के रेखाचित्र से महाद्वीपों को अलग-अलग काटें तथा उन्हें एक दूसरे के साथ चित्रखंड यानी जिगसॉ पहेलियों की भांति जोड़ने का प्रयास करें। तीसरा, हिमालय के अभियानों के चित्रों को इकट्ठा करें। सूर्य की किरणों, तापमान तथा हवा की कमी से बचाव के लिए पर्वतारोही किन उपकरणों को ले जाते हैं, उनके नाम लिखें। मानचित्र कार्य। पहला, विश्व मानचित्र के रेखाचित्र पर निम्नलिखित को दर्शाइए। यूरोप, Asia, अंटार्कटिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, हिंद mahasagar, प्रशांत mahasagar, अटलांटिक mahasagar, यूराल पर्वत तथा पनामा स्थल संधि। इसी के साथ आठ पाठों की इस पुस्तक का पांचवा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचन संदीप भट्ट, निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.